मेरे द्वारा शब्तमबर के ठात्रों को संस्कृट में कर्षा पाथा महराना प्रतापह परहाया जा रहा है पूरा अश्माकन देशे मुझलिम सास्का नाम शाशनम आशी पहले बहुत समय पहले हमारी देश में मुझलिम सास्कों का शाशन था जेसे सरवत्र हाहाकार आशी, देशमें सब जगह हाहाकार मजा हुआ था, समगरह देशा मंध अधीन स्थ्यात इत्धी मुस्ट्रिन स माशुका नाम प्रतिंज्या आशी, सारा देश मेरे अधीन में रहे मुस्ट्रिन शासकों की ऐसी प्रतिया थी, तस्मीन समये भारत वरसे अकवरसे सासनम आशे। उस शमय भारत वरस में अकवर का सासन था। प्रताप बत्पंसेही वीड, शाहशी, उदार और निरुजीद था। जदाप प्रताप राज शिंहासनम आरोहत तदा सह प्रतिज्याम अकरत जावर मम देशा स्वतंत्रहन भविश्यती ताबत अहम सुखन्या सेजिश्ये, कस्तानी सहिश्ये। जब प्रताप का राज्या सेखुगा, तब उन्होंने प्रतिज्यां की, जब तक मेरा देश स्वतंत्रह नहीं होगा, तब तक महीं सुख पूरुवक नहीं बैठूंगा, कस्तु सहुँगा। अकवरेन प्रताप आया प्रलोभनानी दर्तानी, अकवर ने प्रताप को बहुँद प्रलोभन दिये, अकवर की द्वारा प्रताप के लिए, बहुद सारे प्रलोभन दिये गए, चारे बच्चों यह करम बात पिया है, अकवर ने प्रस्ताव रखा यदि तुम मेरी अधीनता स्रीकार करते हो तो मैं तुम्हें प्रतिष्ठित पर और सभी सुख्ष विलाएं प्रदाने करूंगा जीड़ प्रताप बहुत स्वाजिमानी तेन अकवर से प्रस्तावं ना सुक्रितम उनके द्वारा अकवर के प्रस्ताव को सितार बने किया गया यानि उनके प्रस्ताव को ठुकरा दिया गया अने अकवर हुष्टा जाता इससे अकवर नाराज हो गया जीड़ प्रताप ने कित्तवर की सुटन तर्ता के लिए अकुबर के साथ जुद्ध किया जुद्धे प्रताप स्या पराजय अभवत जुद्ध में प्रताप की हार हो गई सह निर्धना जाता वे निर्धन हो गए साधने से प्रताप जंगल में है और अने करतां और बनात्र अपी काश्टम में यह प्रताप ने समात्र पहिस कर्वाव मि यकिन प्रताप स्वह नहीं ताके लिए युद्ध करती हुए अपने प्राण ज्याग दिये धन्या शह महां देश भक्त का वयंकं सादरम नमाम वे महां देश भक्त धन्य है हम उनको सादर प्राम करती है अब मैं बकाने जा रहा हूं ही होता है यह अब यह है तदा सब्द का अर्थ तब होता है या भी अब ये है एव शब्द का अर्थ ही होता है या भी अब ये है तुब्लम सब्द का अर्थ होता है तुम्हारे लिए सासका शब्द का अर्थ होता है राजा या शाषन करने वाला अने शब्द का अर्थ इससे होता है या तिक्तिया भ्यक्ति में है यदा शब्द का अर्थ जब होता है या भी अब यह है शह शब्द का अर्थ सहन करूंगा यह रिट लकार में है शह धातू तेन शब्द का अर्थ उसकी द्वारा या उससे कस्टानी शब्द का अर्थ कस्टों को या दुखों को अभवस सब्द का अर्थ हुआ होता है भुधातू लंगलकार प्रशंपुरस एक बचन अकरोस सब्रका Lee किया होता है क्विजे को लंगलकार प्रशम पूरस्त एक बतना गाता सब्रकार हो गया पर आजयेस पुर्फ YouTube यहा सब्रक्पार्च गया होता है यह गमद रबचग उसका बदकार प्राच अले तर्म में है जारी ठाटनों और मेरे द्वारा स्प्कम्बर की ठाटनों को कांक्रिक में कटुर्टा पाथ हाथ महारानाव परताफा परादिया गया अगली क्लास में नेद्वारा प्रस्थनुत्र काथ कराया जाएगा भर्नेवाद